दोस्तों, ये एक बिल्कुल ख़राब microphone है। इस microphone को मैं आज आप लोगों को रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये microphone का पिन है जो यहाँ पर नीचे लगाना होगा और उसके बाद इस microphone में ये स्विच है, इस स्विच का अंदर से लगाना होगा। और उसके बाद आगे ये जाली को खोल लेते हैं पहले। इस जाली के अंदर एक voice coil लगा हुआ है जो आवाज़ उत्पन्न करता है। ये जो देख रहे हो आप लोग, ये एक voice coil है। इसको भी तार के साथ कनेक्शन करना होगा सब कुछ। अब इस microphone को तार के साथ कनेक्शन करना होगा। ये जो देख रहे हो आप लोग, ये कॉपर का तार है, ये सार तार है, दो रेड कलर का, दो वाइट कलर का। अब इसको ऐसे जोड़ना होगा। आप लोग देख सकते हैं मैं कैसे जोड़ रहा हूँ। ये दोनों तार ज्वाइन कर लिया। उसके बाद इस तार को भी जोड़ना होगा ऐसे। दोनों तार को मैं ज्वाइन कर लिया हूँ ऐसे, आप लोग देख सकते हैं। अब इस लाल तार को soldering करना होगा स्विच पर। जो स्विच का ये मिडिल टर्मिनल है वहाँ पर soldering करना होगा। अब मैं इस लाल तार को स्विच पर ऐसे soldering कर देता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद ये जो वाइट तार है, इस तार को स्विच पर पहली टर्मिनल पर soldering करना होगा ऐसे, आप लोग देख सकते हैं ऐसे। ये soldering हो गया है ये तार। अब उसके बाद इस तार को भाग भाग करना होगा। अब आप लोग देख सकते हैं ये स्विच की तार का कनेक्शन। आप लोग अब इस तार को भाग भाग करना होगा दोनों तार को। अब मैं इस तार को ऐसे भाग भाग कर लेता हूँ, एक लाल और एक वाइट तार। अब मैं इस तार को भाग भाग कर लिया है और उसके बाद इस स्विच को फिट करना होगा microphone में, यहाँ पर अंदर से फिट करना होगा ऐसे। पहले इस स्विच को यहाँ पर ऐसे लगा देना होगा। जो स्विच का ये होल है यहाँ पर ऐसे लगाना होगा इस स्विच को। अब उसके बाद इस स्विच के ऊपर में स्क्रू को मारना होगा ऐसे, आप लोग देख सकते हैं ये दोनों स्क्रू लगा देना होगा ऐसे। अब मैं इस स्क्रू को ऐसे टाइट करूँगा स्क्रू ड्राइवर की मदद से। दोनों स्क्रू टाइट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं ये स्विच बिल्कुल फिट हो गया है ये स्विच। और उसके बाद इस तार को इस पिन के साथ जोड़ना होगा। कैसे जोड़ना होगा आप लोग ध्यान से देखना। अब इस पिन में ये जो देख रहे हैं ये दो नंबर पिन है और उसके बाद यहाँ पर ये एक नंबर और ये तीन नंबर पिन है। अब इस पिन को जोड़ना होगा एक साथ। अब मैं इस तार को जोड़ूंगा इस पिन के साथ। इस पिन के ये जो देख रहे हैं ऊपर में जो स्क्रू लगाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर जोड़ना होगा इस तार को ऐसे। अब मैं यहाँ पर soldering कर देता हूँ। और उसके बाद ये जो देख रहे हो किनारे में ये एक नंबर पिन है, इस पिन पर इसको soldering करना होगा यहाँ पर। यहाँ पर मैं अब soldering कर देता हूँ।
soldering हो गया है। और उसके बाद ये जो नीचे देख रहे हो ये तीन नंबर पिन है, इस तीन नंबर पिन में इस तार को soldering करना होगा। सब कुछ soldering हो गया। अब मैं इसको यहाँ पर ऐसे काट देता हूँ और उसके बाद इस microphone का इस दोनों तार को इस पिन के साथ जोड़ना होगा। ये जो देख रहे हो ये लाल तार को ये दो नंबर पिन पर जोड़ना होगा यहाँ पर। अब मैं इसको यहाँ पर ऐसे soldering कर देता हूँ यहाँ पर। उसके बाद ये जो वाइट तार है इस तार को जोड़ना होगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो ये एक नंबर पिन है यहाँ पर मैंने soldering कर दिया है इसको ऐसे। अब ये दोनों तार ज्वाइन हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। अब उसके बाद इस पिन को फिट करना होगा microphone में, यहाँ पर यहाँ पर अंदर इस पिन को ऐसे फिट करना होगा। ये पिन फिट हो गया है। और उसके बाद यहाँ पर स्क्रू को लगाना होगा। ये जो देख रहे हैं आप लोग स्क्रू, स्क्रू को यहाँ पर ऐसे टाइट करना होगा। ये स्क्रू टाइट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। ये पिन अंदर से फिट हो गया है बिल्कुल। अब उसके बाद इस दोनों तार को voice coil के साथ जोड़ना होगा। इस तार को यहाँ पर ये जो देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर ऐसे जोड़ देते हैं। अब मैं ये वाइट तार को जो निगेटिव तार है इस तार को यहाँ पर ऐसे जोड़ना होगा। ये तार ज्वाइन हो गया है। और उसके बाद ये जो लाल तार है ये पॉजिटिव तार है, इस तार को भी यहाँ पर ऐसे soldering कर देते हैं। अब ये soldering हो गया है ये दोनों तार। और उसके बाद इस voice coil को यहाँ पर ऐसे फिट करना होगा और उसके बाद इस जाली को ऐसे मारना होगा। आप लोग देख सकते हैं ये microphone बिल्कुल फिट हो गया है और रिपेयर भी हो गया है। अब इस microphone के नीचे यहाँ पर ये पिन लगा देते हैं। ये पिन बिल्कुल फिट हो गया है। ये microphone भी पूरा कंप्लीट रिपेयर हो गया है।